नमस्कार अमरी खास पेशकर सुनों और चुनों में आज हम मौजूद हैं उत्तर मुंबई में जहां से कॉंग्रेस सांसत संजे नीरुपम को कॉंग्रेस ने टिकेट दिया है तो बीजेपी से गोपाल शेटी को टिकेट दिया गया है वहीं आम आदमी पार्टी से सतीज जैन तो समाजवादी पार्टी से कमलेश यादो मैदान में हैं करीब साड़े सत्रा लाक मद्दाताओं के इस लोकसबा शेत्र में इस बार के चुनावी समीकरन कैसे हैं आईए जानते हैं उत्तर मुंबई लोकसफा सेट मराठी और गुजराती बहुल इस इलाके में छोटे मोठे ब्यापरियों की संख्या बड़ी है इस शेत्र में जुग्यों में रहने वाले लोगों की संख्या भी बड़े पैमाने पर हैं इस बार इस लोकसबा सीट से कॉंग्रेस ने अपने मोजुदा सांसत संजे निरुपम पर फिर भरोसा दिखाया है वही बीजेपी ने अपने मोजुदा विधायक गोपाल शेटी को मैदान में उतारा है आम आदमी पार्टी से सतीजयन चुनाव लड़ रहे हैं तो वही समाजवादी पार्टी से कमलेश यादव उत्तर मुंबई से मैदान में है लेकिन जानकारों की माने तो इस सीट पर सीधा सीधा मुकाबला संजे निरुपम और गोपाल शेटी के बीच है आपको बता दे कि इस लोगसवा शेत्र में विधान सबा की 6 सीटें आती हैं बोरिवली, दहिसर, माक्थाने, कांदिवली पूर, चारकोप और मलाड पच्छिम जिसमें से दो बिजेपी के पास है दो कॉंग्रेस के पास तो एक शिवसना और MNS के पास है वैसे इस लोगसवा शेत्र की समस्याओं की बात करे तो बोरिवली नैशनल पार्क में हो रहा अवेद निर्मान और बिजली के बढ़ते बिल एक प्रमुक समस्या है वैसे आपको बता दे कि उत्तर मुंबई लोगसवा सीट बीजेपी का गड़ है इस सीट से रामनाईक ने लगातार पांच बार जीत हासिल की थी लेकिन साल 2004 से इस सीट पर कॉंग्रेस ने कबजा कर रखा है इसी सीट से अभिनेता गोविंदा साल 2004 से सांसत बने थे लेकिन इस बार इस सीट पर बीजेपी की दावेदारी मजबूत मानी जा रही है वज़ाद चुनावी मैदान में मोदी का समर्थन कर रही MNS है इस सीट से MNS ने अपना उमेदवार नहीं उतारा है जिसके चलते सीधा फाइदा बीजेपी को हो सकता है बहरालिये देखना होगा इस लोकसबा सीट पर जीत का परचम कौन लहराता है आसिफ रिजवी के साथ शिवशिन दे P7 News मुंबई सबसे पहले आप से जानना चाहूंगा स्लम एरिया में आप प्रचार कर रहे है क्या कुछ मुद्दे जनता के हैं यहां के आप सिटिंग MP रहे है यह जिस स्लम में हम घूम रहे हैं तो बिलकुल अलग किसम का स्लम है नमस्कार भीया नमस्कार चाची नमस्कार बाई साब तो यह जो स्लम है यह इसके पीछे सिवसना बीजेपी के लोग हमें साथ तुड़वाने के लिए लगे रहते हैं और मैं इनको बचाने में लगा रहता हूं नमस्कार बाई साब और आगे भी बचाऊंगा और जब तक मैं रहूंगा तब तक हाथ ने लगाने दूँगा इनको क्योंकि मेरा मानना है कि सबसे पहले तो इस स्लम का सर्वे होना चाहिए सर्वे ही नहीं हुआ बोलते सारा स्लम बोलते सारा स्लम अवायद है ऐसा नहीं है बहुत सारे लोग है 95 से पहले के बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोग हो 2000 के पहले के हैं अगर आपको लगता है कि कुछ अनाथराइस्ड है तो आप पहले सर्वे तो करा हूँ, आज तक सर्वे ने हुआ, मेरे आगरा पर मुखमंत्री जे ने सर्वे शुरू कराया, अब मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर स्लम डिकलिर करिये, ताकि महानकर पालिका जो 23,000 करोड पर ख सब वैदनागरिक हैं, और एक मजबूरी के तार, वो लोग इन जोपडों में रहते हैं, और उनके मजबूरी का मजाक नहीं उडाना चाहिए, उनको कहीं ने कहीं संगरक्षन मिलना चाहिए, यह मेरा आगरा है, सर पूरे शेत्र में हम देख रहे हैं कि आपने पिछले दि इस यह तो यहां पर कॉंगरेस पार्टी के लहर चल रही है, लोगों का जिस परकार का प्रतिसाद है, वो निश्चित वरपर हमारा चाति फूला देता है, इसलिए, इस लिए कि पांच वर्षों तक लागातार हमने काम किया, मैं ने काम किया, मेरे साथियों ने काम चिया, कोई MP की तरह हवा हवाई में नहीं रहा गलियों में गुम के ये इस रोड पे जुपर पटी में पिछले पांच साल में कमसे पचास बर आया होगा और हर दिन आता हूं कोई ने कोई प्रुवाम होता आना होता है कोई प्रॉब्लम होता आना होता है सर काफी नए वोटर्स भी हैं आपके शेतर में उन से किस तरह की अपील करना चाहिए नए वोटर के बीच हमारा कैंपेंड बहुत अच्छा चल रहा है मैंने अपना एक यूथ एजंडा बनाया है और उस यूथ एजंडा में पिछले पांच सालों में मैंने क्या किया ऐसे न देया रहे है अलग अलग जो फुटबॉल क्लब है क्रिकेось वहाँ जा रहे हैं मन्डल के बच्चों से मिल रहे हैं और उनके वीच मिल करके वह इस तरह का प्रचार कर रहे हैं और अच्छा लग रहा है जो प्रचार के बाद जो फीडबेक आ रहा है सारे बच्चे एजे कंडिडेट मुझे बहुत लाइक कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि कंडिडेट के तौर पर हम संजय निरुपम के साथ है पिछले दिनों का जो अंशन था सर आपने जनता के लिए आप अंशन पर बैटे रहे उसका कुछ इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं इफेक्ट यह है कि मैंने गरीब लोगों के बिजली बिल सस्ती करने के लिए आंदोलन चलाया अंशन पर बैटा भूखे रहा चार दिनों तक कोई अनाज नहीं कोई दाना नहीं लिया और आज इस्तित आपसे है उत्तर मुंबई के जनता संजय निरुपम जी को वोट क्यों दे इसलिए कि संजय निरुपम उनके सुगदुक में पूरे पांच साल शामिल रहे इसलिए कि संजय निरुपम इसलिए अकसेसिबल रहे इसलिए कि संजय निरुपम गली-गली में घुमें और पूर मुंबई है कास करके जो सलम एरिया है उनके लिए उन्होंने इन पाच सालों में जो एंपी दे काफी काम किया है और उनको उम्मीद है कि इस बार भी वो जीतेंगे मुंबई से बीजेपी और महायूती के उम्मीदवार गोपाल शेटी जी हमारे साथ मौजूद है यहां पर प्रचार कर रहे हैं सर सबसे पहले मैं आपसे जाना चाहूंगा किस तरह का महौल देखा जा रहे हैं यहां पर किस तरह से जो मुद्धे हैं वह आप उठाने की कोश गाड़ी एक भी दिखाई देती ने सब रोड़ पैक हो गए इतने बड़े पहिमाने पर लोग मद्धाता प्रतिसा दे रहे हैं यह पहले दिन से चालो है यानि लोगों का कॉंग्रेस के उपर का जो गुसा और नरेंद्र मोदी जी के उपर का प्रेम और मैंने जो 22 साल में टीनरा नगर सोकवर दो बार विजय के न देखिया है काम सिवशेना भर्तेंता पाटरी आर्पीया के संगटन की टाकत हुए मोदी की लेहर 27 साथ-सात मैं मैंने मर जाते हैं याने इतना बड़ा विश्य मुंबई शहर में होते हुए भी केंदर की सरकार कुछ कर नहीं रही है इसलिए मेरा प्रायरिटी है और मैंने तई किया कि पहले साल में कम करके बताऊंगा अब आप पूछो के पहले साल में कैसे होगा तो नरेंद्र मुदी जी के प बहुत बड़ी उपलब दिये आपके शेत्र में एक स्लम रिहाबलेटेशन जो एक एहम मुद्धा है उसके लिए क्या कुछ करना हो देखिए बोरेली में मैंने सभी रास्तों को नया इंटर करते हुए चावडा किया है बहुत बड़े पहमाने पर और बोरेली पच्छी मे जुगी जोपड़ भी लोग रहते हैं बाकी सारे लोगों को घर देने का काम में नेकिया है तो यह उत्तर मुंबए में सभी बीजेपी सीउचेना और और आर्पे के कारे करताओं को लेकर मैं करूंगा मैं अकेले कुछ नहीं कर पाऊंगा सारे हमारे संगटने की बहुत ब 30-35,000 रुपे कमाता है डबल ग्रैजुएट लोग MBA जो करते हो इसको नोकरी मिलता है मैनिजर बन जाता है दो साल में मंगला मिलता है गाड़ी मिलता है सारी सुईधा है लेकिन आज के देश के हमारे युगाओं को एक बात की सिंता है कि पाकिस्तान के सैनिक आकर हमारे सेन में जब आदमी आते तो मरने के लिए यह लेकिन गोली खाकर मरने कि उसकी तमना होती है मुझी काटना एने उसके लिए भी शर्म की बात है और हमारे नागरीकों के लिए इस चाहिना के लोग 19 किलोमेटर हमारे देश के सरत के अंदर आजाते है और हमारा प्रदानमंतरी देनाओं को लोगों को कहिए चाइना के बॉटर के अंदर 19 किलोमेटर ढखल के आ जाओ करके अगर तुमको चलने का शोक है तो अपने बॉटर तक 19 किलोमेटर चलो इधर पाऊ नहीं रखनेगा इस प्रकार का एक जोर से कहने वाला प्रदान मंत्री युहाओं को चाहिए और किसी ने बनाया तो मैंने बनाया आए अगर आए अगर आजए आगर आजए अगर आज़ा कि नौट पुमबई से समाजवाधी पार्टी के कैंडिडेट ऄरा हमारे साथ मोजूद है उनसर ज्यादा बातचीत करते हैं सर क्या कुछ उम्मीदे हैं क्या कुछ जो मुद्दे हैं वो जनता के बीच आप लेकर जाने हैं देखिए जनता समस्याओं से तरस्त है और बीजेपी और कॉंग्रेज के दोनों जो उम्मीदवार हैं सिर्फ लोगों को हवाई पुलाओ दिखा रहे हैं हवाई शपने दिखा रहे हैं जनता के हकीकत को हकीकत के रूप में बदलने के लिए जो जनता को जरूरत है उस जरूरत को उसके पास पहुंचाने के लिए समाजबादी पार्टी एक नई आसा और नई एक किरन के साथ आई है इसलिए लोग मुझे समर्थन दे रहे हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं जब 16 मई को पिटारवा खुलेगा तो समाजवादी पार्टी उसमें से जीत करके आएगी इतना मुझे पूरा विश्वास दो बड़े नाम है संजेनी रूपम गोपाल शेटी और आम आदमी पार्टी के सती जेन भी आपके खिलाफ खड़े हुए किसको चुनौती में तो कोई भी नहीं है क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि नहीं चाहे बीजेपी हो चाहे कॉंग्रेस से चुआप पार्टी का तोहां अस्तित्यवी नहीं है और बीजेपी और कॉंग्रेस के लोग बीजेपी के लोग तो सिर्फ पैसे के लिए काम कर रहे है गोपाल सट्टी जी को देखिये तो का बोरी ओली का कोई भी एक मैदान बॉरियली में कोई एक भी खेलने के लिए बगीचे बॉरियली में बैटने के लिए कोई गारडन नहीं बचा है जो गुपाल सेटी साहब ने खुद के नाम पे नहीं कर दिया हूँ बिना पैसे का वहाँ कोई जा नहीं सकता। साइंचाई निरुपम साहब ने पांच साल में लोगों को सिर्फ लॉली पॉप देते रहे उन्हों के लिए कॉलेज बनाओंगा खेलने का मैदान बनाओंगा और इतना जूटा आदमी अपनी किताब खोल करके आजकल प्रचार कर रहे हैं उन्होंने एक मालोनी में जो कि उनको क्या मिलेगा जो उनकी मूलबूत समश्याएं है ट्राफिक की समश्या है पानी की समश्या है और महानगर पालिका में स्यूशेना और प्रदेश और देश में बैड़के कॉंग्रेस जिस तरह से लूट कर रही है उनकी इन सारी समश्याओं कौन देखी कर रही है व लोगों को विश्वास में लेकर प्रसाशन के उपर दबाव डाल करके उन समझ्चाहों का निजान करूंगा। समाजवादी पार्टी के नौत मुंबई के कैंडिडेट कमले शादव साफ तौर पर कह रहे हैं कि अगर वो जीत जाते हैं तो जनता के लिए जो कुछ मुम्किन होगा जो कुछ महां के मुद्दे हैं वो सब जानते हैं ग्राउंड लेवल का अपने आपको बता रहे हैं और स कि अमीदों पर खरा उतरने की बात करें हैं तरिवार बात करें अब रहेंगे चोरोंसे बस्ता चार का एधितार लो किद्रीवार बस्ता अबदाव मात्रा वो जो हो जो हो जो जो है आपको जो है नौत मुंबई से केजरीवाल की आम आदमी पाटी से उम्मीदवार है, सतीज जैन हमारे साथ मौजूद है, यहाँ पर प्रचार कर रहे हैं, सर सबसे पहले मैं आप से जानना चाहूँगा, क्या कुछ मुद्दे है जनता के बीच जो आप लेकर जा रहे हैं? बहुत सारे मुद्दे हैं उत्तर मुंबई के, एक तो ओपन स्पेसे का मुद्दा है, जैसे आप जानते हैं कि बीजेपी के जो यहाँ पे एमेले थे, उन्होंने बाइस गार्डन पे कबजा कर चुका है, एक आम आदमी के लिए 44 स्क्वेर फीट का ओपन स्पेस होना के लिए हम लोगों की बहुत नई पॉलिसी है, मेदा पाटकर जी के नेतरुत्व में हम लोगों ने पॉलिसी बनाई है, इससे हर जुग्गी वाले को 400 से 45 स्क्वेर फीट का घर मिलेगा, राजीव आवास योजना के तहत मुंबई शेहर को एक रुपया भी में नहीं मिला होगी, playgrounds होंगे, तो एक अच्छी बस्ती बनेगी, अपकी SRA की policy जो है, उसमें horizontal slums को थोड़के vertical slums बनाई जाते हैं, जिसमें फायर के tankers पहुंच सकते हैं, बहुत सारा नुकसाने नहीं, उनके पास open spaces हैं, यह मुद्दा है, फिर East West connectivity का बहुत बड़ा मुद्दा है, उ मद्दे नजर हम देखें कापी अनुगवी हैं, कमले शादो भी समाजवादी पाटी से, किसको चुनोती मानते हैं, देखो हम लोग समझते हैं कि जो पूरा political class है, यह एक तरह की राजनीती करता है, ब्रष्टाचार और महंगाई की राजनीती करता है, कम्यूनलिजम की रा मेरा आखरी सवाल आप से, जनता नौत मुंबई की आपको वोट क्यू देखें की रियल मुद्दे हैं, हम लोगों ने ऐसे कोई मुद्दे नहीं उठाएं जो फॉल्स प्रामिसेस कर रहे हैं, हम लोगों बता रहें कि ताकत आपके हाथ में, और ताकत हम आपको दिला के ही और जो मेन मुद्दे हैं, ओपन स्पेसेस का, इस्ट वेस्ट करनेक्टिविटी का, एड्यूकेशन का, हेल्थ केर का, इस सारे मुद्दे हैं, पानी के, बिजली के, हम लोगों को दिला के ही रहेंगे. तो बिल्कुल सतीज जैन यहां पर साथ तौर बर बता रहे हैं कि चुनौती तो किसी को नहीं बांते हैं, लेकिन जो नए वोटर्स हैं, फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, उनसे जरूर अपील कर रहें कि वोट दे, और उनके जो मुद्दे हैं, उन पर आमल करते हुए, वो इस नौत मुंबई की जो कॉंसिटुइंची है, उसके लिए जरूर काम करेंगे। क्या कुछ उनके मुद्दे है, कौन सा नेता उनने लुभा रहा है, चुनाओ बेहत नजदीक है, सबसे पहले चलते हैं, कॉंग्रेस के पास यहां पर जो है, नौत मुंबई से संजे निरूपम सिटिंग MP है, सबसे पहले मैं आप से जानना चाहूंगा, जनता क्यूं कॉं मुझे यह बताइए, कि आज हम लोग 21 सदी में है, 21 सदी में आने के बावजूद भी हम प्राइम मिनिस्टर के लिए भी बीजेपी वालो ने नरेंदर मुदी का नाम आगे किया हो, क्या एजुकेशन है नरेंदर मुदी का, यहां से गोपाल चेटी, क्या एजुकेशन है इतने पड़े लिए इस दुनिया में जहां पर 21 सदी में हम लोग दोजार चाओदा की बात करें हम लोग उसमें पड़े यह साथ आठ पड़े हुए है, नरेंदर मुदी चार पांच पड़े हुए है, बीजेपी की लेहर मानते हैं आप इसको नहीं, इसकी कोई लेहर नही में नहीं है, हमारे साथ बीजेपी के भी लोग है, जी आप बताइए, इनका कहना है कॉंग्रेस का कि बीजेपी की लेहर इस वक्त जिस तरह से देश में देखे जारी, नौत मुमबई में नहीं है, क्या कहना है इस पर? मुझे लगता है, इस पर ज़्यादा बाइस नहीं करते हूं, जब 16 तारीक को मद्दान का बॉक्स लेगा, उजी संजी निरुपम जी को भी कॉंग्रेस वाले को भी मालूम पढ़ जाएगा, कि किसकी लिएरती और किसका क्या हाल हुआ, और जहां तक पढ़ने लिखने की बात है, तो इतने सालों के सासन चला रहे, तो यह पढ़े लिखने को क्या किया, यह तो पहले बतावे जनता को, आम आद्मी पार्टी के भी लोग है, यहां पर उनके पास चलते हैं, आता ही है, किस तरह के मुद्दे है, क्या कुछ यहां पर पांच में होना चाहिए था, क क्या विकास करेंगे, 22 बोरियोली में 22 गार्डन है, जिनको यहां के बीजेपी गेमिले ने हडपके बैठे हुए, उस पे अपना कपजा है, वहां पर पैसा जा रहा है उनसे, यह विकास क्या करेंगे, पब्लिक की जो प्रोपर्टी है, उनको हडपने का काम कर रहे हैं यह हैं लोग भी कास करेंगे, आप बताएंगे, खाली मोदी के हवास से यहां का जो खरा हुआ है, वो जीट नहीं सकता है, आप बताए हैं। और वहां भी जहां जाएंगे, सांसद वहां भी जाएंगे, वो भी तोड़ने काई काम करेंगे, कोई अच्छा काम नहीं, एक रासन काड बनाना उनका काम नहीं है, लेकर उनके आपिस में रासन काड तक बनता है, मतलब जो उनके पास में अगल बगल में रहते हैं, उनको ज परदिये ना मुझ एक मिनट आपको मैं बता देता हूं कि गुजराइब विकास महरास्ट में हुआ है जो कि महरास्ट के सबसे बड़ा आज राष्ट बादी के सरत पबार जी जो विकास के और लेके गया है कॉंग्रेस और राष्ट बादी दोनों मिल करके आप पेपर में आ दो हजार दो से जो विकास किये इतने कम टाइम में यह आप मुझे बताईए इन्होंने साट साल में इतना टाइम लगाया करने को हजारोटन बादान में चूए का जैते हैं सर जाता है सॉमाप जाता है जो किसान भाई में इनठ करके पाईदा करते हैं मुम्भी पर मुम्भाई पर मौझूते मजूत है मिली जूली प्रतिक्या आया आ रोब peut-by आरोब का दोर जो है यहां पर देखा जा झाल झाल